हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सरदार वल्लभ भाई पटेल पर एक प्यारी सी कविता पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। 31 अक्टूबर 1875 को वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ। गुजरात के नाडियावाड़ में भारत का लौह पुरुष पैदा हुआ। झवेर भाई पटेल पिता और लाडबा देवी थी माता। कठिनाइयों में बचपन बीता था, संघर्षों से नाता। बारडोली सत्याग्रह से सरदार की उपाधि पाई थी। अपने नाम के आरंभ में यह उपाधि अपनाई थी। 1947 में पहले गृह मंत्री बने। विभाजन का साया मंडराया था। कुशल रणनीति से उन्होंने रियासतों का एकीकरण कराया था। बिखरे भारतवर्ष की भ्रांतियों को तुमने ही तो तोड़ा था। भारत की 565 रियासतों को तुमने ही तो साथ जोड़ा था। भारत माता का एकीकरण कर उसका श्रृंगार किया। अखंड राष्ट्र का स्वप्न तुमने ही तो साकार किया। 1991 में मरणोपरांत उनको भारत रत्न मिला। धन्य है भारत भूमि जहाँ लौह पुरुष सा फूल खिला। सादा जीवन उच्च विचार उनका जीवन दर्शाता है। भारत के जन जन को जीवन जीना सिखलाता है। भारत माँ के लौह पुरुष वल्लभ भाई कहलाते हैं। इनका वंदन करते हैं हम सब, शीश नवाते हैं। आशा करती हूँ ये कविता आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।